Hello dear students, I am your English teacher Alpana. Today we will start a poem Leisure. Leisure means खाली समय। ये इसके जो पोइट हैं वो WH Davies हैं और बहुत ही अच्छे टॉपिक पर उन्होंने ये पोएम लिखी है, खाली समय। आज इंसान पर सब कुछ है, बस उसके पास अपने लिए खाली समय नहीं है, जिससे कि वो भगवान की बनाई हुई उन चीज़ों को फील कर सके जो कि उसे, जो कि उसे फ्री में मिली हैं। और नेचर ने हमारे, हमें वो जो इंजॉय करने के लिए ब्यूटी दी है अपनी, हम उसे इंजॉय कर सकें। तो let's see the poem. What is this? Life is full of care, we have no time to stand and stare. ये जीवन और क्या है? सारा जीवन हम अपनी ज़रूरतों को पूरा करने में, धन कमाने में, चीज़ों को इकट्ठा करने में लगे रहते हैं। We have no time to stand and stare. हमारे पास थोड़ा सा भी समय ऐसा नहीं है जो कि हम रुक जाएं और उन चीज़ों को फील कर सकें, इंजॉय कर सकें। No time to stand beneath the boughs and stare as long as sheep or cows. हमारे पास वो समय नहीं है जब हम पेड़ों की डालियों के नीचे बैठे और शीप और काउज को घास चरते हुए देखें। No time to see when woods we pass. हमारे पास इतना समय नहीं है कि जब हम जंगलों से निकलते हैं तो where squirrels hide their nuts in grass, तो हम ये चीज़ फील कर सकें कि जो स्क्वायरल्स हैं वो अपने नट्स को कहाँ छुपाती हैं, घास में किस जगह से, किस जगह छुपाती हैं। No time to see in broad daylight streams full of stare like skies at night. और हमारे पास इतना समय भी नहीं है कि जब हम दिन का समय होता है, दिन की तेज़ रोशनी होती है, तो जब वो पानी के ऊपर पड़ती है स्ट्रीम्स यानी कि नदी वगैरह या तुम्हारे झरने वगैरह के ऊपर जब दिन की लाइट पड़ती है तो हम उन स्टार्स को जो आकाश में होते हैं वो हम पानी के अंदर देख सकते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की वजह से, तो हम उसको पानी के अंदर देख सकते हैं। तो हम पर इतना समय भी नहीं है कि जो चीज़ें हम रात को आसमान में देखते हैं वो दिन में हम पानी के अंदर देख सकते हैं। No time to turn at beauty glance and watch her feet how they can dance. और हमारे पास इतना समय नहीं है कि हम ब्यूटी, जो नेचर की ब्यूटी है, उसको ध्यान से देख सकें और उसके मूवमेंट को फील कर सकें। यहाँ पर ये जो ब्यूटी ग्लैंस है ये नेचर का मूवमेंट है कि जैसे हमारी प्रकृति जो है वो हमें डिफरेंट डिफरेंट सीन क्रिएट करती है। पेड़ों के अंदर जब हवा टकराती है तो उसके चलने की आवाज़ें, पानी जब तेज़ होता है, पानी का तो जब तूफ़ान आता है तो वो पानी की जो आवाज़ें हैं, बरा बारिश के पड़ने की आवाज़ें हैं और पेड़ों पर जब बर्फ़ जमती है तो उसका, उसकी वजह सफ़ेद चादर जम जाती है, उस चीज़ को फील करने का हमारे पास समय नहीं है। No time to wait till her mouth can enrich that smile her eyes begin. और हमारे पास इतना समय भी नहीं है कि जब हम इस नेचर की ब्यूटी को अपनी आँखों से देखते हैं तो हमारे फेस पर जो स्माइल आती है, हम उसको रुक कर देख सकें। A poor life this is if full of care. बेचारा ये जीवन कुछ ऐसा ही है, सारे जीवन हम अपनी ज़रूरतों को पूरा करने में और अपने चीज़ों की केयर करने में लगे रहते हैं। We have no time to stand and stare और हमारे पास अपने लिए बिल्कुल भी समय नहीं है कि हम उस लाइफ को इंजॉय कर सकें और जो हमें ब्यूटी भगवान ने दी है उस ब्यूटी को हम इंजॉय कर सकें। Thanks, have a nice day student.